Hello students, welcome to Nelson's English School Standard 6 Subject गुजराती ग्रामर तो आजे आपने गुजराती विश्याई मां ग्रामर मां अभ्याश करवानों छे औने ग्रामर मां आपने सर्वनाम अनितेना प्रकारों विशे जोई शू तो सवती पहला आपने जोई एके सर्वनाम एटले शू नामने बदले वप्रता शब्दने सर्वनाम कहे जी जे नाम आप्यु है एना बदले आपने जे शब्दन उप्योग करिये जी तेने आपने सर्वनाम कहिये जी सर्वा नाम ना उप्योग थी वाक्या टुंकू अने सरल बने छी जहरे आपने सर्वा नाम उप्योग करिये छे त्यारे एना उप्योग थी वाक्या टुंकू अने एकदम सरल बने छे जरे वाक्य मा कोई एकज व्यक्ति विशे वाद करवी होई त्यारे सर्वनाम उप्योगी थाई छे जेरे आपने कोई वाक्य बोलता हुई अने एकज व्यक्ति विसे आपने बात करवा ना हुई तो ए व्यक्ति ना नामनी जग्याए आपने सर्वनाम नो उप्योग आपने करिये छिए सर्वा नाम करता औने कर्बब तरीक आउतू है जग्वा नाम नाम नी जग्याय जे पदनो उप्यों कर्वा मा आवे छ। तैने सर्वा नाम कहे छ। नामने जग्याए आपने जे पदनो उप्यो करिये छिए तेने सर्वा नाम कहवाए हवे आपने जोशू एक्जाम्पल दाख्णा तरीके एक राजा हतो राजा खुब दयालू हतो राजा ए प्रजाहितना गणा कार्यो करिने नामना मेडवी हती इतला माट्टे लोको राजाने तारणहा तरीके उड़काता आता तो अहिया एक पेरिग्राफ आप्यो छे अने कौना विशे वाद करी छे तो राजा विशे वाद करी छे तो अहिया पैलनाच पेरिग्राफ माँ लग्यू छे के एक राजा हतो राजा दयालू हतो राजा नी जग्याए सर्वा नामनों उप्योग करी छे, तो एक राजा हतो ते खुप दयाळू हतो, तेने प्रजा हीतना गणा कार्यो करीने नामना मीलवी हती, एतला माटे लोको तेने तारण हा तरिके उड़कता हता, तो अईया राजा नी जग्याए एक कजव्यार राज उप्योग करी छे, एक राजा हतो, और राजा खुप दयाळू हतो, यह राजा नी जग्या ते, तेने, तेने, आ बधा सर्वा नाम छे, और यह राजा नी जग्याए आपने सर्वा नामनों उप्योग करी छे, प्रश्ण वाचक सर्वा नाम, नंबर त्रोर्ण वाचक सर् आध्लेके ौप निजवाचक सर्वनाम, नंबर 5-सापेक्ष अथ्वा सबंदी सर्वनाम अनि नंबर 6-चे ए निश्ची सर्वनाम तो सर्वनाम ना प्रकार में आपने सवती प्याला जोईशू पूरुषवाचक सर्वनाम तो पुरूश्वाचक सर्वनाम एटले शू तो यानी व्याख्य आपने जोशू तो जुदि-जुदि व्यक्तियों के पुरूशों ने दर्शावा माटे वप्रता सर्वनाम ने पुरूश्वाचक सर्वनाम कहे छे जह व्यक्तियों होई पुरुषो ने दर्षाव माटे आपणे जह सर्वनाम न उप्योग करिये छे ते सर्वनान में आपणे पुरुषवाचक सर्वनाम करिये छे य्यां एक्जाम्बल आपे आछे, दाकर तरीके नमर एक छे, हुँ आवानो छु तो य्या हुँ एक व्यक्ति नू नाम छे व्यक्ति ने दर्शामा माटे उप्योग मा Hawk चे, हुँ आवानो छु ते हुँ ए पुरुषवाचक सर्वा नाम छे नम्मर 2 आपने साथे जय शुम तो आपने ए पुरुषवाचक सर्वनाम छे नम्मर 3 छे अमारामा कोई 4 नती ले अमारामा ए ए पुरुषवाचक सर्वनाम छे नम्मर 4 तमे पुरी वाद करो तो यहां तमे ए पुरुषवाचक सर्वनाम छे હવે પૂરુસ વાચક સરવાન આમના પણ ત્રણ પ્રકારો છે એમા પ્રથમ પૂરુસ હે બીજો પૂરુસ અને ત્રિજો પૂરુસ એમ પૂરુસ વાચક ના ત્રણ પ્રકારો પડે છે તો પ્રથમ પૂરુસ આપણને જોયુશું એમાયાનો એક વાચણ હોયુશું જે આપણે પોતાના માટે યુશ કરીએ છે બીજો પૂરુશ એક વાચણ અને બઓઓચણ જોશું અને ત્રીજા પૂરુશના આ શબ્દ આપેલા છે નંબર બીજુ છે દર્શક સર્વનામ તો દર્શક શર્વનામ એટલે શું નંબર બેજ છે એ હંબણા જાવશે નંબર ત્રં છે તેને મારી મદદ કરી હતી નંબ ચાર છે પેલા ભાયે તમારા માટે સંદેશો મોકલો છે તો આ બદા જે એકજાંપલ છે એ દરશક શરવનામ નાં છે નંબ ત્રણ છે પ્રશ્ન વાચક શરવનામ નંબ બે તમે કયા ધુરણમાં ભણો છે નંબ ત્રણ કોણ આવ્યું છે નંબ ચાલ તમારે શેમાં જવું છે તો અહ્યા જે પ્રશ્ન પૂશા છે બધા શબ્દો છે એ પ્રશ્ન વાચક સરવનામ છે બરાબર હું ખુદ એ જે આ સરવનામ છે સ્વવાચક એને આપણે નીજ વાચક સરવનામ આપણા કહી સકી જે આ સરવનામ છે આપણા પોતા પણાનો નીદેશ કલે છું ખુદ તીય આવાનો તોયા ખુદ છે એ સ્વવાચક સરવનામ નાબર 5 છે સાપેક્ષ અથા સંબંદી સરવનામ તે એની વ્યાખ્યા આપણી જોઈશું જે સરવનામ ને બિજા પ્યો કરોજ પળે કે જેઓ કરશો તેઓ પામ્સો જે મેનત કરશે તે સફર થસે જેઓ આહાર તેઓ ઓડકાર જારે મીઓ શાય હેઓ તેઓ જારિં હેઓ ખેઓ છાય મેઓ ખાર તેંરચે તેઓ જારિંત તેતેં જારય યેંં યેં